हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? आज हम पढ़ेंगे कक्षा चार, परिवेश अध्ययन का पाठ नंबर तेरह, जिसका नाम है कानाबाती कुर्र। ये नाम बड़ा ही मज़ेदार है और ये नाम सुन के आपके मन में थोड़ी शरारत भी आ रही होगी। परंतु बच्चों, इस पाठ में हम मानव शरीर, साथ ही अन्य जीवों के शरीर में पाए जाने वाले अत्यंत महत्वपूर्ण अंग के विषय में चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपना आज का पाठ, कानाबाती कुर्र।
तो चलिए मैं आपको लिए चलती हूँ जंगल की एक सभा में। प्यारे बच्चों, यह सभा शेर राजा ने बुलाई है और शेर राजा ने आज सभी को सभा के लिए बुलाया है। आप चित्र में देखकर बताएँ, यहाँ कौन-कौन से जानवर पहुँच चुके हैं। शाबाश, चित्र में तो बंदर, हाथी, खरगोश आदि अनेक जानवर पहुँच चुके हैं। और तो और शेर राजा अपने मंच पर आसीन हैं और सभी को कुछ महत्वपूर्ण सूचना दे रहे हैं। पर यह क्या? क्या आपने कुछ देखा? कुछ सुना? नहीं। ठीक ऐसे ही हाथी को भी कुछ सुनाई नहीं दे रहा। क्यों सुनाई नहीं दे रहा? अरे भाई, ध्यान से देखिए, हाथी के तो कान ही नहीं हैं। उसके कान कहाँ गए? हम्म, बिल्कुल सही। अब जब हाथी के कान ही नहीं है तो वह कैसे सुनेगा? अरे अरे रुको, आप चित्र को और ध्यान से देखो। क्या आपको कोई और जंतु भी ऐसा नजर आ रहा है जिसके कान नहीं है? आप नाम बताइए। शाबाश, खरगोश। हाँ, मैंने भी देखा, खरगोश के भी कान नहीं हैं। अरे भाई, यह तो वाकई बड़ी समस्या है। आप एक काम कर सकते हैं, इस समस्या को हल कर सकते हैं। कैसे? एक जादू से। आप इन जानवरों के कान बना दो ताकि वे अपने राजा शेर की बात सुन सकें। है ना मस्त आइडिया? तो आप ये कलाकारी कीजिए कि जिन जीवों के कान आपको नजर नहीं आ रहे उनके कान बना दीजिए,
ताकि वो भी सुन सकें कि उनके राजा क्या कह रहे हैं।
प्यारे बच्चों, यदि आप ध्यान से इस चित्र को देख रहे हैं तो आपको दो प्रकार के जंतु यहाँ नज़र आ रहे हैं। एक ऐसे जंतु जिनके कान बाहर दिखाई देते हैं और कुछ ऐसे भी यहाँ नज़र आ रहे हैं जिनके कान बाहर दिखाई नहीं देते। कौन-कौन से? आइए एक सारणी बनाते हैं।
और इस सारणी में हम सबसे पहले उन जानवरों के नाम लिखेंगे जिनके कान हमें बाहर दिखाई देते हैं, जैसे गाय, भैंस, चूहा, बंदर, गिलहरी और जिराफ।
अरे वाह बच्चों, आप तो बड़े होशियार हैं। तो चलिए अब जल्दी से ऐसे जंतुओं के नाम भी बता दीजिए जिनके कान बाहर दिखाई नहीं देते।
शाबाश, ये जंतु हैं सांप, बाज, तोता, चींटी, कौवा, मुर्गी आदि। शाबाश बच्चों, बिल्कुल सही नाम बताए आपने। परंतु बच्चों, आप सोचिए, जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई नहीं देते वे कैसे सुनते होंगे? कौवा, कबूतर, चिड़िया, तोता आदि के कान बाहर दिखाई नहीं देते, फिर ये कैसे सुनते हैं? चलिए मैं बताती हूँ। बच्चों, ऐसे जंतुओं के सिर के दोनों तरफ एक-एक छेद होता है, ये ही उनके कान हैं। ये इनके परों से ढके होते हैं। इसी प्रकार छिपकली के कान भी छोटे छेद जैसे होते हैं जो बाहर दिखाई नहीं देते। है ना कितनी मज़ेदार बात। तो बच्चों, अब आप थोड़ा सोचिए और ऐसे जीव का नाम बताइए जिसके कान बड़े और पंखे के जैसे होते हैं। अरे वाह, एकदम सही, हाथी। चलो फिर अगला बताइए, ऐसा जीव कौन सा है जिसके कान पत्ती के जैसे होते हैं?
वाह, सही जवाब, भैंस। बच्चों, गाय, भैंस, बैल, इन सभी के कान पत्ती के जैसे होते हैं। तो आप बताइए, ऐसा कौन सा जीव है जिसके सिर के दोनों तरफ कान होते हैं?
क्या शेर? बिल्कुल सही। तो चलिए फिर बताइए ऐसे जीव का नाम जिसके कान सिर के ऊपर खड़े दिखाई देते हैं। क्या खरगोश? अरे वाह, आप तो बहुत होशियार हैं। आप सबने सही सही पहचाना। तो फिर आप एक काम और करके दिखाइए। आप मुझे किन्हीं ऐसे पाँच जंतुओं के नाम बताओ जो अपने कान को हिला सकते हैं। एक तो मैंने बता दिया गाय, अब आप बताइए बाकी के चार। क्या भैंस, हाथी, हिरन, घोड़ा? अरे वाह, बिल्कुल ठीक पहचाना आपने। ये सभी जंतु अपने कानों को हिला सकते हैं। आप बहुत अच्छे से बातों को समझते हैं, शाबाश।
परंतु बच्चों, क्या आपने कभी सोचा कि ये जंतु अपने कानों को क्यों हिलाते हैं? नहीं, मैं बताती हूँ। जंतुओं को भी मक्खी मच्छर परेशान करते हैं, इसीलिए ये उनसे अपने बचाव के लिए अपने कानों को हिलाते हैं। प्यारे बच्चों, क्या आपने कभी इन जानवरों की खाल को भी देखा है? हाँ, आइए देखते हैं मिलान करके। सबसे पहले है जेब्रा। मिलान कीजिए जेब्रा से। बिल्कुल ठीक। अरे वाह, आप तो सभी जंतुओं की खाल को पहचान गए। शाबाश बच्चों। बच्चों, क्या आपने कभी किसी जानवर को छुआ है? यदि हाँ, तो कुछ जानवरों के नाम बताइए जिनको आपने छुआ है। गाय, भैंस, घोड़ा, ऊंट। शाबाश। बच्चों, क्या उनके शरीर पर बाल होते हैं? हाँ। तो बच्चों, आपने बरसात के दिनों में मेंढक और केंचुए अक्सर देखे होंगे। क्या तुमने कभी इन्हें पकड़ने की कोशिश की है? इनकी खाल बहुत चिकनी होती है और इस कारण हम इन्हें आसानी से नहीं पकड़ पाते। साथ ही छिपकली और गिरगिट के शरीर पर भी बाल नहीं होते। चिड़िया, कौवा और कबूतर आदि पक्षियों के शरीर पर बालों की जगह पंख होते हैं। इस सब जानकारी के बाद यहाँ मैं आपको कुछ जानवरों के नाम दे रही हूँ। आप इनमें से छांट कर नीचे दिए गए तालिका के अनुसार लिखिए। सबसे पहले वो जंतु जिनके शरीर पर बाल होते हैं। लिखिए सभी फटाफट।
शाबाश। घोड़ा, ऊंट, बकरी, कुत्ता, बिल्ली, गधा, भेड़ आदि जंतुओं के शरीर पर बाल होते हैं। और अब दूसरे कॉलम में लिखिए उन जंतुओं के नाम जिनके शरीर पर बाल नहीं होते, जैसे मेंढक, केंचुआ, चिड़िया, कबूतर। तो बच्चों, अब आप इस तालिका को पढ़कर अंदाजा लगा सकते हो कि जीव जंतुओं के शरीर पर बाल होने और बाहरी कान होने में कोई ना कोई संबंध जरूर है।
तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। प्यारे बच्चों, जिन जीव जंतुओं के कान बाहर दिखाई देते हैं उनके शरीर पर बाल होते हैं और जिन जीव जंतुओं के कान बाहर दिखाई नहीं देते उनके शरीर पर बाल नहीं होते। है ना बड़ी रोचक जानकारी। तो इस जानकारी पर आधारित एक खेल खेलते हैं, आओ पहचानें। यहाँ चित्र में आपको एक जंतु दिखाई दे रहा है और इस जंतु के कान बाहर दिखाई दे रहे हैं। तो आप बताइए, क्या इसके शरीर पर बाल होंगे?
जी हाँ, इसके शरीर पर बाल होंगे।
शाबाश बच्चों। तो चलिए एक बार और पहचानिए। यहाँ इस चित्र में जो जीव जंतु दिखाई दे रहे हैं उनके कान हमें नजर नहीं आ रहे। तो आप बताइए कि क्या इन जीव जंतुओं के शरीर पर बाल होते हैं?
नहीं मैम, इनके शरीर पर बाल नहीं होते।
शाबाश बच्चों, आपने एकदम सही पहचाना। अब मैं आपको एक और बात बताती हूँ, किसके अंडे और किसके बच्चे। आप सोचेंगे कि यह क्या बात हुई। इस बात को समझने के लिए चलिए मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ। बच्चों, गर्मियों के दिन थे। विजय ने देखा कि एक गोरैया तिनके चुनकर लाती और कमरे के रोशनदान में इकट्ठे रखती जाती। तो विजय ने अपनी माँ से पूछा कि माँ, यह ऐसा क्या कर रही है, इन तिनकों को यहाँ क्यों रख रही है? तो बच्चों, विजय की माँ ने बताया कि लगता है गोरैया अपना घोंसला बना रही है, यह इस घोंसले में अंडे देगी और देखना विजय, कुछ दिन के बाद इन अंडों से बच्चे निकलेंगे। विजय तो बहुत उत्सुक हो गया।
कुछ समय बाद गोरैया ने तीन अंडे दिए। विजय ने जब अंडों को देखा तो बहुत खुश हुआ। अब वह रोज उन्हें देखता। कुछ दिनों के बाद घोंसले से ची ची की आवाज़ आने लगी। विजय ने देखा कि अंडों में से छोटे छोटे चूजे निकल आए थे। है ना मज़ेदार कहानी? बच्चों, आप सोच रहे होंगे कि यहाँ इस कहानी का क्या अर्थ है। बहुत बड़ा अर्थ है और बहुत बड़ा संबंध है अपने पाठ से भी। प्यारे बच्चों, क्या आप सोच सकते हैं कि किसी जीव का बच्चे या अंडे देना उनके कानों से भी संबंधित हो सकता है? क्यों, हैरान हो गए ना? लेकिन बच्चों, यह सच है। जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई देते हैं और शरीर पर बाल होते हैं, वे जानवर बच्चे पैदा करते हैं। साथ ही जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई नहीं देते और शरीर पर बाल भी नहीं होते, वे जानवर अंडे देते हैं। है ना बड़ी रोचक और नई जानकारी? तो प्यारे बच्चों, इस जानकारी का हम फ़ायदा उठाते हैं और हम एक खेल खेलते हैं। इस खेल में आप पहचानेंगे जानवरों के सही कान। तो आइए खेलते हैं ये मज़ेदार सा खेल। सबसे पहले इस जानवर को देखिए। अरे, यह तो अपना चंपक बंदर है, परंतु इसने यह किसके कान लगा रखे हैं? बच्चों, क्या आप पहचानते हैं कि यह किसके कान हैं?
यस मैम, ये हाथी के कान हैं।
अरे वाह, शाबाश। तो फिर बताओ, इस चंपक बंदर के असली कान कैसे होंगे?
जी मैम, चंपक के असली कान ऐसे होंगे।
अरे वाह, शाबाश बच्चों, आपने बिल्कुल सही पहचाना। अरे, ये हमारी बिल्ली मौसी आज कैसे कान लगाए बैठी है? क्या ये इसी के कान हैं? बताइए बच्चों।
नो मैम, ये तो खरगोश के कान हैं। बिल्ली के ऐसे कान नहीं होते।
अरे वाह, तो फिर बिल्ली के कान कैसे होते हैं?
ऐसे। देखा मैम, हमने ठीक बताया ना?
बिल्कुल सही बताया आपने, शाबाश बच्चों। अच्छा, अब ये बताइए,
कि चित्र में दिखाई देने वाला यह जीव कौन है और क्या इसके यह अपने कान हैं?
मैम, यह तो खरगोश है और ये कान भी इसी के हैं। ये तो हम बड़ी आसानी से पहचान लेते हैं। ये मेरा फेवरेट जानवर है।
शाबाश बच्चों, आप तो बहुत होशियार हैं। चलिए अब खरगोश के कान आपने पहचान लिए, तो बताइए क्या खरगोश के शरीर पर बाल होते हैं? सोचो सोचो।
यस मैम, खरगोश के शरीर पर बाल होते हैं।
अरे वाह, शाबाश बच्चों, आपने एकदम सही बताया कि खरगोश के शरीर पर बाल होते हैं। ठीक है बच्चों, अब इसके साथ साथ यह भी बता दीजिए कि खरगोश के शरीर पर बाल हैं तो वह अंडे देते हैं या बच्चे पैदा करते हैं?
<laughs> मैम, ये तो बिल्कुल आसान है। अभी अभी आपने सिखाया था कि जिन जानवरों के शरीर पर बाल होते हैं वे बच्चे पैदा करते हैं, और खरगोश के शरीर पर तो बाल होते हैं, इसीलिए यह भी बच्चे पैदा करते हैं।
शाबाश बच्चों, आप बड़ी जल्दी सीखते हो क्योंकि आप ध्यान से सुनते हो और इसीलिए तो मुझे आपकी कक्षा इतनी पसंद है। प्यारे बच्चों, आप राष्ट्रीय पशु और राष्ट्रीय पक्षी के बारे में तो जानते ही हैं। हमारे राष्ट्रीय पशु और राष्ट्रीय पक्षी के क्या-क्या नाम हैं बताइए। अरे वाह, शाबाश! एक बार अपने लिए जोर से तालियां बजाइए। आपने बिल्कुल सही बताया। हमारा राष्ट्रीय पशु है बाघ और राष्ट्रीय पक्षी है मोर। आप इनके चित्र तो देख ही रहे हैं। इनके चित्रों को देखकर और जो बातें आपने पाठ में सीखी उनके आधार पर बताइए कि इनमें से कौन अंडे देता है और कौन बच्चे पैदा करता है।
मैम, हमारा राष्ट्रीय पशु बाघ, इसके शरीर पर बाल हैं और कान बाहर दिखाई दे रहे हैं, तो ये बच्चे पैदा करता होगा। और राष्ट्रीय पक्षी मोर, इसके शरीर पर पंख हैं और इसके कान भी नजर नहीं आ रहे, तो ये अवश्य ही अंडे देते हैं।
वेरी गुड, एकदम सही जवाब और सही तरीके से पहचाना। ये तो बच्चों बात हुई राष्ट्रीय पशु और राष्ट्रीय पक्षी की। इसी की तर्ज पर हमारे हरियाणा राज्य में भी राज्य पक्षी और राज्य पशु होते हैं। जैसा कि आप चित्र में देख पा रहे हैं, हरियाणा का राज्य पक्षी होता है काला तीतर और हरियाणा का राज्य पशु कहलाता है काला हिरन।
और बच्चों, काला तीतर जिसके शरीर पर पंख होते हैं और इसके कान बाहर दिखाई नहीं देते और ये अंडे देते हैं।
और चित्र में काला हिरन भी दिखाई दे रहा है और काले हिरन के शरीर पर बाल नजर आ रहे हैं, साथ ही इसके कान भी हमें बाहर नजर आ रहे हैं। इसका अर्थ यह हुआ कि काला हिरन जो कि हमारा राज्य पशु है, यह बच्चे पैदा करते हैं। तो प्यारे बच्चों, अब समय है इस पाठ में आपने क्या सीखा।
प्यारे बच्चों, इस पाठ में सबसे पहली बात जो हमने सीखी वह है कि कुछ जंतुओं के कान बाहर दिखाई देते हैं और कुछ के कान बाहर दिखाई नहीं देते। उनके सिर के दोनों तरफ एक एक छेद होता है और यही उनके कान होते हैं और ये परों से ढके हो सकते हैं।
और दूसरी अति महत्वपूर्ण बात जो हमने इस पाठ में सीखी वह है कि जिन जीव जंतुओं के कान बाहर दिखाई देते हैं उनके शरीर पर बाल होते हैं और ऐसे जीव जंतु जिनके कान बाहर दिखाई नहीं देते उनके शरीर पर बाल नहीं होते। ये बड़ी महत्वपूर्ण बात हमें इस पाठ से पता चली है।
और बच्चों, तीसरी बात जो हमने इस पाठ में सीखी है वह है कि जिन जानवरों के कान बाहर दिखाई देते हैं और शरीर पर बाल होते हैं, ऐसे जानवर बच्चे पैदा करते हैं। इसके साथ साथ बच्चों, इस पाठ से हमें यह भी पता चला कि जिन जीव जंतुओं के कान बाहर दिखाई नहीं देते और शरीर पर बाल भी नहीं होते, ऐसे जंतु अंडे देते हैं।
तो प्यारे बच्चों, यह था अपना आज का पाठ कानाबाती कुर्र। यह बड़ा मज़ेदार रहा। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।